तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं wrestling fans network. सबसे पहले गाइस हम लोग अपनी बातों को शुरू करेंगे WWE के एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रेडमार्क को देखते हुए। तो WWE ने भाई एक ट्रेडमार्क फाइल करा है जो कि शायद आने वाले टाइम में आपको टेलीविजन पे भी मेंशन होते हुए दिख सकता है। ये ट्रेडमार्क है WWE Vault का, V A U L T vault का। अब इसका मतलब क्या है, क्या है इसका रिलेशन किस चीज़ से, वो तो कुछ नहीं पता, लेकिन बस बताया जा रहा है WWE has filed trademark for WWE vault. अब इससे लोगों की स्पेकुलेशन मैं आपको जरूर से बता सकता हूँ। काफ़ी सारे लोग कह रहे हैं कि भाई हो सकता है WWE WWE network पे कोई अलग सेक्शन ला रही हो, या फिर हो सकता है भाई कि एक कुछ नया प्लेटफॉर्म लॉन्च करेंगे लोग WWE Vault करके, जहाँ पे WWE के ओल्ड मैचेस या फिर ये सब पोस्ट करेंगे। लेकिन फिर उसका कोई सेंस नहीं बनता है जब WWE network peacock पे ऑलरेडी है, यूट्यूब है, तो फिर WWE Vault का क्या सेंस बनता है। या फिर हो सकता है कि टेलीविजन पे ये चीज़ लाएंगे कोई PLE के तौर पर या फिर कोई ऐसा शो। अब देखो एग्जैक्ट तो नहीं पता, लेकिन ये नेम काफ़ी इंटरेस्टिंग एंड काफ़ी शॉर्ट ट्रेडमार्क है, तो चांसेस अच्छे खासे बढ़ जाते हैं भाई कि ये कुछ बड़ी चीज़ हो सकती है। तो WWE Vault ये एक न्यू रिसेंट इंटरेस्टिंग ट्रेडमार्क है WWE की तरफ से। अब देखना ये होगा कि ये कहाँ पे यूज़ होता है, इसको लेके और कोई अपडेट आएगी तो मैं आपको बताऊंगा, अभी बस इसको फाइल करा गया है। इसके बाद गाइस हम लोग बात करते हैं अपनी अगली स्टोरी के बारे में जो कि है ivar को लेकर। अब ivar की इंजरी को लेकर भाई बहुत सारी कॉम्प्लिकेटेड अपडेट्स है। कोई कह रहा है इंजर्ड है, कोई कह रहा है नहीं है, कोई कह रहा है कि झूठ है, ये है वो है। अभी ivar ने इसके ऊपर खुद क्या कहा है भाई हम लोग उस पर ही बिलीव करेंगे ऑब्वियसली। ivar कहते हैं कि वो इंजर्ड है। ivar ने कल ही इस चीज़ को क्लैरिफाई करा, लेकिन कल हमने कोई और अपडेट्स कवर करी थी और सारी, तो इसलिए इस चीज़ को मैं अभी कवर कर रहा हूँ। ivar ने भाई ट्वीट करके कुछ ये कहा, आप लोग देख सकते होगे। ivar कहते हैं there has been a lot of misinformation floating around about me, let me clarify, yes I am injured, yes it is very serious, no I have not had surgery, still trying to figure out all options and what this means for my future continued. तो कहना है भाई यहाँ पे ivar का कि बहुत सारी मिस इन्फॉर्मेशन फैल फैल रही है उनको लेके, उनके इंजरी को लेके। तो ये क्लैरिफाई करते हैं एंड कहते हैं कि मैं इंजर्ड हूँ, सही बात है, मेरी जो इंजरी है काफ़ी सीरियस है, वेरी सीरियस कहते हैं, यानी काफ़ी सीरियस है। उसके बाद कहते हैं कि मैंने अभी सर्जरी नहीं कराई है। तो बहुत सारी मिस इन्फॉर्मेशन है, मतलब इनका कहना है कि अभी ये स्टिल फिगर आउट कर रहे हैं सारे ऑप्शंस की क्या करना है इस इंजरी से, मतलब क्या वो सर्जरी कराएंगे या फिर किस तरीके से वो रिकवर करेंगे, देन उनके फ्यूचर का क्या होगा। तो कहते हैं कि कंटिन्यूड, मतलब मैं आगे बताते रहूँगा। अब काफ़ी सारी अपडेट्स ये कह रही थी भाई कि इनकी सर्जरी हो चुकी है, because एक डॉक्टर ने भी फोटो पोस्ट करी थी। तो भाई एक डॉक्टर मिस इन्फॉर्मेशन क्यों फैला रहा है, कैसे फैला रहा है, वो मुझे नहीं पता, लेकिन ऑब्वियसली हम लोग ivar की बातों पे बिलीव करेंगे। तो अभी के हिसाब से गेट वेल सून तो हम लोग जरूर बोलेंगे because injured हैं एंड काफ़ी सीरियसली इंजर्ड हैं, ये इनका कहना है। So get well soon to Ivar, मैं इतना कुछ कहना चाहूँगा, आप लोग भी कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर से लिख देना। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Stephanie McMahon को लेके। तो भाई क्या Stephanie McMahon का रिटर्न हमें WWE के अंदर देखने को मिल सकता है? लाइक अभी तो वो WWE में अपीयर हो रही हैं, कंटिन्यूसली अपीयर हो रही हैं, रेसलमेनिया में देखने को मिली थी हमें।
उसके बाद ड्राफ्ट के भी अंदर आई थी। तो अब आगे क्या हो सकता है इनको लेके, आगे क्या प्लान्स हो सकते हैं, इसको लेके अपडेट दी है किसने, तो भाई फाइटफुल ने, यानी सॉन रॉस सैप ने अपने क्यू एन ए के अंदर। ये आप लोग देख सकते हो अपनी स्क्रीन के ऊपर। कहते हैं यहाँ पे her return did not stop there as she also made an appearance during the WWE draft last month. During a recent Q and A session on Fightful Select, Sean Ross Sapp was asked about Stephanie McMahon's return status. He noted that while WWE has no current plans for McMahon to return in a permanent capacity, she was warmly welcomed by people backstage during her appearances. तो इनका कहना है सॉन रॉस सैप का कि Stephanie McMahon के रिटर्न को लेकर मैं अपडेट यही बता सकता हूँ आपको कि करेंटली WWE के पास कोई ऐसे प्लान्स नहीं है कि उनको परमानेंट कैपेसिटी में इन्वॉल्व करा जाए, यानी कि ना वो बैक स्टेज किसी परमानेंट कैपेसिटी में इन्वॉल्व होने वाली है, ना ही किसी ऑन स्क्रीन रोल में। कहते हैं कि लेकिन जब वो आई थी, लाइक ड्राफ्ट में भी आई, उसके पहले रेसलमेनिया में भी आई, तो उनको बैक स्टेज काफ़ी अच्छे से welcome करा गया, काफ़ी वार्म welcome मिला उनको एंड अच्छे से उनको अप्रिशिएट करा गया, हर तरीके से खातिरदारी करी गई। यानी कि बैक स्टेज इन्वायरमेंट उनके लिए काफ़ी पॉजिटिव है, काफ़ी फ्रेंडली है एंड अभी के हिसाब से भाई वो जरूर आगे भी आएंगे because उनके लिए डोर्स ओपन है। हालांकि एग्जैक्ट एक कोई रोल उनके लिए मेंशन नहीं करा गया कि वो कितनी कैपेसिटी में आएंगी, किस रोल में आएंगी, क्या प्लान है, वो सब कुछ नहीं बताया गया। लेकिन हाँ, ये आप जरूर से मान सकते हो कि जितना इनको अच्छा welcome मिला बैक स्टेज, उस हिसाब से ये जरूर से आगे भी आना चाहेंगी, काफ़ी ऑब्वियस सी बात है। तो अभी के हिसाब से ये अच्छी न्यूज़ है जो लोग Stephanie McMahon को टेलीविजन पे देखना चाहते हैं उनके लिए। मैं Stephanie McMahon को भाई टू बी ऑनेस्ट टेलीविजन पे तभी देखना चाहता हूँ जब Stephanie McMahon किसी अथॉरिटी वाले फिगर में आए एंड हील बन के आए। वो हील Stephanie McMahon का मजा ही कुछ और है, हील अथॉरिटी का ही ओवरऑल मजा कुछ और है। अब तो ट्रिपल एच फेस हो गए, Stephanie McMahon फेस हो गई, सबके सब फेस हो गए, अल्टीमेट हील विंस मैकमैहन है। लेकिन अगर एक बार वापस मौका मिले भाई इनको हील बनने का, सो आई थिंक प्लीज़ बनना चाहिए एंड इन्वॉल्व होना चाहिए ताकि फैंस को मजे आए। मैं तो ये चाहता हूँ कि आप लोग अग्री करते हो मेरी बातों से, कमेंट करके बताना। घुमा फिरा के बात ये है कि Stephanie McMahon को लेकर बैक स्टेज इन्वॉल्वमेंट काफ़ी पॉजिटिव है, काफ़ी वार्मली उनको welcome करा गया था। इसका मतलब है कि आगे फ्यूचर में भी उनके आने के लिए, अपेयर होने के लिए डोर्स ओपन है। लेकिन अभी के हिसाब से किसी भी परमानेंट रोल में, परमानेंट कैपेसिटी में WWE के क्रिएटिव्स के पास उनके लिए कोई प्लान नहीं है। अभी के हिसाब से ये कुछ फाइटफुल सिलेक्ट के अंदर सॉन रॉस सैप ने अपने क्यू एन ए में रिपोर्ट करके बताया। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं गाइस, आगे बढ़ते हैं अपनी अगली स्टोरी के बारे में, वो है LA Knight and Logan Paul को लेकर। तो आज के स्मैकडाउन के अंदर बैक स्टेज भाई इनका कॉन्फ्रंटेशन देखने को मिला है एंड आपको मालूम है कि अब ये चीज़ कहाँ पे लीड करने वाली है। बहुत टाइम से ये वाला मैच रूमर्ड है Logan Paul versus LA Knight का। ये शायद इस साल रेसलमेनिया में ही हो जाता because काफ़ी सारे लोग इसकी डिमांड कर रहे थे एंड चांसेस भी अच्छे खासे थे भाई कि शायद इसी साल के रेसलमेनिया में ये वाला मैच हो जाता, लेकिन हुआ नहीं। Logan Paul triple threat match में अपनी टाइटल डिफेंड कर रहे थे। LA Knight को भाई अब अपॉर्चुनिटी मिलेगी समर स्लैम के अंदर, ये आप हंड्रेड परसेंट लिख के ले लो। आज जो कॉन्फ्रंटेशन था भाई वो WWE ने एक ईस्टर एग ड्रॉप करा उस कॉन्फ्रंटेशन के साथ में एंड इससे पहले भी भाई इनके प्रोमोज हमने देखे कितने आग होते हैं। तो दोनों मेगा स्टार्स हैं, दोनों WWE के लिए काफ़ी प्रॉफिटेबल है, दोनों अच्छी कर लेते हैं रेसलिंग। LA Knight भले उतना नहीं कर पाए लेकिन कहीं ना कहीं लोगन पॉल संभाल लेंगे। तो एक मेगा फ्यूड है एंड एक ऐसी फ्यूड होने वाली है जहां पे LA Knight फाइनली चैंपियन बन के निकलेंगे, जो कि काफ़ी सारे फैंस चाहते हैं। तो एक अच्छी न्यूज़ है LA Knight के फैंस के लिए कि अगस्त के स्टार्टिंग में ही आपको आपके favourite superstar LA Knight the mega star US champion बनते हुए दिख जाएंगे। अभी के हिसाब से लोगन पॉल के कुछ आखिरी दिन गिन लो भाई यूएस चैंपियन के तौर पे, अभी king and queen of the ring में कंपीट करेंगे, उसके बाद धीरे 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 जाके समर स्लैम में टाइटल ड्रॉप कर देंगे।
जब वो फेस करेंगे LA Knight को। अभी के हिसाब से भाई ये कुछ अपडेट है इनके मैच को लेकर, लॉक समझ लो आप लोग। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में जो कि ट्राइबल चीफ roman reigns को लेके। तो भाई WWE को नीड पड़ रही है roman reigns के, एंड ये चीज़ तो भाई देखो मानने वाली है, सामने दिख रहा है। WWE अगर न्यू ब्लड लाइन की वीडियोस भी पोस्ट कर रही है यूट्यूब पे तो उसमें किसी ना किसी तरीके से roman reigns को स्नीक कर दे रहे, रोमन को घुसाई दे रहे हैं। कहीं पे भी टाइटल में रोमन आना चाहिए ताकि व्यूज आए। तो ये WWE बहुत समझ चुकी है अच्छे से कि रोमन की नीड है हमें, एंड माना ये जा रहा है कि आने वाले टाइम में WWE ऐसी फ्रीक्वेंटली roman reigns के नेम को यूज़ करेगी। पहले ड्राफ्ट में इन्होंने यूज़ करा पॉल हेमन की तरफ से, पॉल हेमन कह रहे हैं कि रोमन ने कहा मुझे पुल आउट करने को, उसको तो मैंने कर लिया। उसके बाद ये चीज़ मालूम चली कि फेक है। देन सोलो ने वापस से नेम यूज़ करा था रोमन का पिछले हफ्ते, जहाँ पे कि वो कह रहे थे कि मैं जो हूँ भाई रोमन के हिसाब से ट्राइबल चीफ हूँ, तो मैं ऑर्डर्स दूंगा एंड तुम्हें फॉलो करने। आज फिर से स्मैकडाउन में रोमन का मेंशन हुआ, यूट्यूब पे हर जगह पे रोमन का मेंशन हुआ है, तो हर तरीके से WWE रोमन को यूज़ कर रही है। एंड एक फ्रीक्वेंट होने वाला है भाई WWE की तरफ से मूव जो कि WWE आगे करेगी, यानी कि मल्टीपल टाइम्स रोमन को आने वाले शोज में वो मेंशन करते हुए दिखेंगे। मे बी ये भी हो सकता है कि हर शो में roman reigns का कुछ ना कुछ ये करेंगे। इससे दो चीज़ होगी, एक तो भाई हाइप मेंटेन रहेगी रोमन के अराउंड, एंड वो जब रिटर्न करेंगे तो और मजा आएगा क्योंकि पता रहेगा कि रोमन के बिहाइंड द सीन्स ये ये हो रहा था एंड रोमन की इतनी इन्वॉल्वमेंट थी इतनी नहीं थी। दूसरा ये कि WWE को भी उनके व्यूज़ वगैरह मिल जाएंगे जो कि रोमन के नहीं होने से कहीं ना कहीं लैक हो रहे हैं, उतने तो नहीं आएंगे लेकिन स्टिल रोमन के नेम से कुछ तो आ ही रहे हैं, ऑब्वियसली बात है, तभी यूट्यूब पर WWE इतना रोमन का नाम ले रही है। तो अभी के हिसाब से भाई ये कुछ अपडेट है कि रोमन को WWE फ्रीक्वेंटली यूज़ करते हुए दिखेगी, रोमन के नेम को यूज़ करते हुए दिखेगी आने वाले फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन वगैरह के एपिसोड्स में, उसके शो में, एंड आपको वहाँ पे रोमन का मेंशन देखने को मिलेगा। अभी के हिसाब से गाइस फिलहाल इस वीडियो के लिए कुछ अपडेट्स थी। आई होप्स आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो, मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।